Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे बार बार पूछे गए सवाल, ठीक है, पांच क्वेश्चन ऐसे जो परीक्षाओं में बार बार पूछे गए, तो पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, एक आदमी 40% भोजन पर, 20% किराए पर, 12% यात्रा पर, 10% शिक्षा पर खर्च करता है। इन सभी व्यय के बाद वह 7,200 रुपये बचाता है, तो यात्रा पर व्यय राशि क्या करें। यात्रा पे जो राशि व्यय की गई है उसे हमें पता करना है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करता हूं उसकी आय की। आय यानी कि वो कमाता जो है, वो जो भी कमाता होगा वो अपने आप में 100% होगा, ये बात आपको कंफर्म है। वो जो भी कमाता होगा वो अपने आप में 100% वैल्यू होती है। अब इस 100% में से वो 40% खर्च कर रहा है भोजन पर, ठीक है, प्लस 20% खर्च कर रहा है किराए पर, ठीक है, प्लस 12% खर्च कर रहा है यात्रा पर, ठीक, प्लस 10% खर्च कर रहा है शिक्षा पर। इस तरीका से उसने टोटल कितना खर्चा कर दिया, 40, 40 और 20 60, 60 में जोड़ो 10 70, 70 में 12 जोड़ो 82, यानी कि वो 82% उसने खर्च कर दिया। यानी कि 100% कमाया, 82% खर्च कर दिया, तो केवल बचा उसके पास 18%। भाई 100% में से 82% खर्च कर दिया तो 18% बचा। अब प्रतिशत में देखो कितना बचा पा रहा है वो 18%, और रुपए में बचा पा रहा है 7,200 रुपए बचाता है, यानी कि 18% की वैल्यू 7,200 के बराबर है। अब 18% की वैल्यू 7,200 है, तो 1% का मान निकाल लो आप, तो 18 चौक 72 और दो जीरो यानी कि 400, 1% की वैल्यू 400 हो गई। उसने पूछा क्या है, यात्रा पर व्यय राशि ज्ञात करें। यात्रा पर कितना खर्चा किया था उसने, 12%, यात्रा पे 12% का खर्च किया था। जब 1% की वैल्यू 400 है तो 12% की वैल्यू भाई कितना हो जाएगा, 12 चौके 48, यानी कि 4800 रुपया। उसने यात्रा पर कितना खर्च किया है, 4800 रुपये उसने खर्च किया है। यही आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर हो गया ना सभी को? चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, जब एक भिन्न के अंश में 10% की वृद्धि और हर में 20% की कमी की जाती है तो परिणामी भिन्न 5/8 हो जाता है, मूल भिन्न क्या है? देखिए जो भिन्न होती है उसमें होता है अंश बट्टे हर, यानी कि ऊपर वाली संख्या अंश होती है, नीचे वाली संख्या हर।
अब इसमें क्या होता है मैं आपको बता दूं, उसने बोला है कि अंश में 10% की वृद्धि, अंश में 10% की वृद्धि यानी कि ऊपर वाली संख्या में 10% की वृद्धि। तो ऊपर वाली संख्या अपने आप में 100% होगी, उसमें 10% की वृद्धि हो जाएगी तो 110% हो जाएगी ये, ठीक है। फिर उसने बोला है हर में 20% कमी, हर अपने आप में 100% होगा, उसमें से 20% की कमी कर देंगे तो 80% बचेगा। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी, बराबर। देखिएगा यहां पे हम क्या करेंगे, प्रतिशत से प्रतिशत ये कट जाएगा, 110 के बटे में 80। इसको मैं जब कटाऊंगा तो देखिए किसी ना किसी संख्या से ये कट जाएगा, ठीक है। 10 से कटाता हूं, 10 से ये 8 बार में कटेगा, 10 से ये 11 बार में कटेगा। कोई और संख्या है ऐसी जो इनको कटा रही हो, ठीक है, कोई और संख्या से भी हम इसको कटा सकते हैं, ठीक है। देखिए यहां पे मैंने प्रतिशत से प्रतिशत कटा दिया, ऊपर कितना बचा 110, बटे में बचा है हमारा 80, यही तो बचा। अब इसको भी हम क्या करेंगे, 0 से 0 काट देंगे तो ये 11 के बटे में 8 हो जाएगा, 11 के बटे में 8 हो रहा है, इतना ही तो हो रहा है। अब उसने हमसे ये बोला था कि परिणामी भिन्न पांच बट्टे आठ हो, परिणामी भिन्न क्या हो, पांच बट्टे आठ हो जाता है। मूल भिन्न क्या है, पुरानी वाली भिन्न पूछा है, जो परिणामी भिन्न है हमारी वो पांच बट्टे आठ हो रही है। परिणामी भिन्न क्या है, पांच बट्टे आठ हो रही है, यानी कि अंश में हमने जोड़ा था 110 के बटे में कितना हो गया था, 80% हो गया था, यही तो हो गया था। अब इसमें हम क्या करेंगे, उसने हमें मान दे रखा है परिणामी भिन्न का, यानी कि पुरानी भिन्न का मान पांच बट्टे आठ है, यानी कि ये जो भिन्न है इसका मान हमें दे रखा है पांच के बटे में आठ। इसको हमें सोल्व नहीं करना, इसका मान हमें दे रखा है पांच बट्टे आठ, ठीक है। इसका मान हमें क्या दे रखा है, पांच के बटे में आठ दे रखा है, ठीक है। अब देखो ये बराबर में है, इसको मैं इधर लेके जाऊंगा तो 80 ऊपर चला जाएगा और 110 नीचे आ जाएगा, क्लियर। अब इसको कटा लेंगे, देखो इसको जब हम कटाएंगे तो यहां पे सीधा सीधा कट गया, देखो जीरो से पहले मैं यहां जीरो कटा देता हूं, आठ से आठ कट जाएगा, ऊपर क्या बचेगा पांच, नीचे बचेगा ग्यारह, पांच के बटे में ग्यारह। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। ये आपको सॉल्व नहीं करना था क्योंकि इसकी वैल्यू हमें दे रखी थी पांच बटे आठ और पांच बटे आठ लिख लिया, मैं बराबर के इसके इधर ले जाऊंगा तो संख्या पलट जाएगी। अब इसको हल कर लीजिए, बस आपका आंसर मिल गया। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, जब एक आयत की लंबाई में 20% की वृद्धि होती है और चौड़ाई में 10% की कमी होती है तो उस आयत के क्षेत्रफल में प्रतिशत परिवर्तन ज्ञात कीजिए। बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है, बेहतरीन सवाल। देखिए आपकी जो भी लंबाई होगी वो अपने आप में 100% होगी, और जो चौड़ाई होगी, जो चौड़ाई होगी वो भी अपने आप में 100 परसेंट होगी। ये बात आपको क्लियर है। लंबाई में क्या होता है, लंबाई में होती है 20 परसेंट की वृद्धि, तो 100 में 20 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी तो 120, और चौड़ाई में होती है 10 परसेंट की कमी। अब 100 में 10 परसेंट की कमी हो जाएगी तो इसका मतलब वो 90 परसेंट रह जाएगी। ये तो 120 परसेंट हो गई और इसमें कमी होगी तो ये 90 परसेंट रहेगी। ठीक है। अब उसने पूछा है क्षेत्रफल में प्रतिशत परिवर्तन ज्ञात करें। देखिए क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई होता है, ये बात आपको मालूम है। ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। पहले लंबाई आपकी कितनी थी, पहले लंबाई आपकी कितनी थी, 100 थी, और चौड़ाई पहले कितनी थी, पहले चौड़ाई 100 थी। ठीक है, बाद में लंबाई और चौड़ाई कितने हो गए, बाद में लंबाई जब वृद्धि हुई थी तो 120 और चौड़ाई कितनी हो गई थी, 90 हो गई थी। क्लियर है ना। अब देखो इन दोनों का आप मल्टीप्लाई करोगे, एक का मल्टीप्लाई एक से करोगे, एक और चार जीरो आ जाएंगे, यानी कि दो जीरो जी और दो जीरो ये, बारह निम्मा एक सौ आठ होता है और दो जीरो ये आ गए। अब देखिएगा प्रतिशत में परिवर्तन पूछा है, पहले वैल्यू कितनी थी हमारी दस हजार, दस हजार से बढ़कर कितनी होगी दस हजार आठ सौ हो गई, तो कितनी वैल्यू बढ़ गई हमारी, आई आठ सौ बढ़ गई। कितने पर बढ़ी है, दस हजार पर बढ़ी है ये वैल्यू। और प्रतिशत में उसने पूछा है तो सौ से मल्टीप्लाई। अगर उसने प्रतिशत में नहीं पूछा होता तो आठ सौ बढ़ी है, यही आंसर था, लेकिन प्रतिशत में पूछा तो प्रतिशत में निकाल के बताना होगा। देखो दो जीरो से तो ये दो जीरो कटा देंगे हम, और दो जीरो से ये दो जीरो कटा देंगे, बचा कितना आठ। इसका मतलब आठ परसेंट बिल्कुल सही जवाब है। अब ये कमी है या वृद्धि, आठ परसेंट की ये वृद्धि है। क्यों है वृद्धि, दस हजार से दस हजार आठ सौ गया था तो यहां पे वृद्धि ही तो हुई थी, बढ़ा था कि घटा था, बढ़ गया था, तो ये आठ परसेंट की इसमें वृद्धि हो रही है। आठ परसेंट प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक परीक्षा में राम अधिकतम अंक का तीस परसेंट प्राप्त करता है और अस्सी अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। श्याम दो सौ अंक प्राप्त करता है और पंद्रह अंक से अनुत्तीर्ण हो जाता है। परीक्षा के अधिकतम अंक ज्ञात करिए। एक तो राम है, दूसरा व्यक्ति श्याम है। ठीक है, राम अधिकतम अंक का तीस परसेंट प्राप्त करता है। अधिकतम अंक का कितना, तीस परसेंट उसने प्राप्त किया, तीस परसेंट उसने प्राप्त किया और अस्सी अंक से अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण का मतलब फेल हो गया, यानी कि इसको अस्सी अंक हम और दे दें तो ये फेल होगा क्या, पास हो जाएगा। तो मैंने इसको अस्सी और दे दिए। श्याम कितने अंक प्राप्त कर रहा है, दो सौ अंक प्राप्त कर रहा है और पंद्रह परसेंट से अनुत्तीर्ण, यानी कि पंद्रह परसेंट अगर मैं इसको और दे दूंगा तो ये अनुत्तीर्ण होगा क्या, फेल होगा क्या, नहीं होगा, ये पास होगा। तो मैंने इसको पंद्रह परसेंट दे दिया, मैंने दोनों वैल्यू को पास पास बना लिया। ठीक है, पास बना लिया। अब देखिए ये तीस परसेंट है, ये पंद्रह परसेंट इधर आएगा, इधर प्लस का है, इधर आके माइनस का, तो तीस में से पंद्रह को माइनस कर देंगे, पंद्रह परसेंट बचेगा।
बराबर। ये अस्सी को मैं इधर लेके जाऊंगा, इधर प्लस का है इधर आके माइनस का, तो 200 में से 80 माइनस हो जाएगा, 120 बचेगा, 120 बचा ना बस। अब 15% की वैल्यू 120 है, आपको अधिकतम अंक ज्ञात करने हैं, अधिकतम कितने होंगे, 100% होंगे। कैसे निकालोगे, 120 में इस 120 में 15 से डिवाइड कर दोगे, 100% का मान निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, आठ का मल्टीप्लाई 100 से कर दोगे 800 हो जाएगा, यानी कि 100% का मान कितना है 800। अधिकतम अंक कितने होंगे वहां पे, 800 हो जाएंगे। यही आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। सभी को समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि एक कस्बे की वर्तमान जनसंख्या सात बहत्तर हजार छह सौ है और यह प्रतिवर्ष दस परसेंट कम होती है तो दो वर्ष बाद जनसंख्या क्या होगी। देखो कितनी जनसंख्या है, बहत्तर हजार छह सौ है और प्रतिवर्ष दस परसेंट कम होती है तो दो वर्ष में कितनी कम हो जाएगी भाई? भाई अभी तो इतनी है, लेकिन दस परसेंट के हिसाब से दो वर्ष बाद कितनी बचेगी। अब देखना एक चीज इसमें याद होती रखना कि उसने क्या पूछा है कि दस परसेंट कमी होती है, दो वर्ष बाद कितनी होगी। कभी कभी यह भी पूछ लेगा कि दस परसेंट की वृद्धि होती है तो दो साल बाद कितनी होगी। ये दोनों ही बात मैं अभी क्लियर कर दूंगा। जब वो बोलेगा ना कम की बात, दस परसेंट कम, तो सौ में से क्या करोगे, दस कम करके लिखोगे नब्बे बटे में सौ। अब दो वर्ष की बात बोलिए तो इसी वैल्यू को दो बार रिपीट करना है, नब्बे बटे सौ, आंसर आ गया। अगर वो वृद्धि कह देता ना बहत्तर हजार छह सौ में हर साल दस परसेंट की वृद्धि होती है तो क्या करते, दस की वृद्धि होती है ना तो सौ में दस जोड़ के लिखते, यानी कि एक सौ दस बटे में सौ। जब वृद्धि होगी तो जोड़ के लिखेंगे सौ में से, और कमी होगी तो सौ में से घटा के। तो यहां पे इससे तो कोई मतलब नहीं, क्योंकि वृद्धि वाला सवाल नहीं है, कमी वाला है तो हमें कम करके लिखना है। चलिए जीरो से जीरो गया, जीरो से ये वाला जीरो, और दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, ठीक है। अब इन तीनों संख्याओं का आपको मल्टीप्लाई कर देना, आंसर आ गया बस। चलो नौ का पहले इससे कर देता हूं, नौ छह चौवन का चार, कैरी का पांच, नौ दूने का अठारह, अठारह पांच तेईस, कैरी का दो, नौ सत्ते तिरसठ में दो जोड़ दूंगा पैंसठ। ये आपका इन दोनों का मल्टीप्लाई है। अब मल्टीप्लाई में ये नौ बचा, इस नौ का भी मल्टीप्लाई कर दो इससे, नौ चौक छत्तीस का छह। अब एक ही संख्या ऑप्शन में है जिसमें छह आ रहा है इकाई अंक में, यही सही हो गया। मल्टीप्लाई करोगे यही संख्या मिल जाएगी, ऑप्शन में भी एक ही संख्या है जिसका इकाई अंक छह, सवाल यही खत्म। तो जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया था लाइक कर दो भाई, और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों में शेयर कर दो, सभी की मदद कीजिए वीडियो को शेयर करके। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।